जम्मू कश्मीर क्रिकेट संघ, ये ऐसा नाम है, ये ऐसी ऐतिहासिक जगह भी है जहां पर दो बड़े से बड़े क्रिकेटर मिले, या कहें कि एक ऐसा क्रिकेटर जो गुमनाम हो गया और एक ऐसा क्रिकेटर जो कप्तान रह चुका है, सौरव गांगुली और इरफान पठान। सुनकर खुशी हुई होगी, दोनों ही महारथी एक टाइम पे अपने देश के लिए थे और इन दोनों का मुलाकात, सौरव गांगुली मिले इरफान पठान से और आज इस पर चर्चा करेंगे हमारे साथ हमारे सहयोगी पत्रकार अमन जी। अमन जी, मुझे याद आता है वो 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 साल जब इरफान पठान खेलते थे सौरव गांगुली के अंडर में, और सौरव गांगुली उन पर इतना भरोसा जताते थे क्योंकि एक तरीके से एक वक्त के लिए उनको ऑलराउंडर भी बना दिया, और क्योंकि क्योंकि वो बहुत ही लेफ्ट आर्म पेस गेंदबाज थे तो पेसर भी थे वो टीम के लिए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
ऊपर से जिस तरह की गेंदबाजी करते थे, विकेट उन्होंने पाकिस्तान में झटके हुए भी हैट्रिक, दादा को खुशी हुई और उसके बाद दोनों बिल्कुल ही जब से दादा के संन्यास लेने के बाद से भी कुछ ज़्यादा नहीं रहा उनका क्रिकेट का करियर इरफान पठान का।
जी, बिल्कुल। जी।
उसका इरफान पठान भी चुपके से उन्होंने क्रिकेट को एक तरीके से साइड कर दिया। अलविदा तो नहीं कहा क्योंकि नहीं कहेंगे कुछ ऐसा, क्योंकि उन्होंने कोई ऑफिशियली अनाउंसमेंट की नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप देखें तो या तो बस वो कमेंट्री करते हैं या तो चुपचाप एक अपने जो जे एंड के संघ है, क्रिकेट संघ, उसको संभालते हैं, उसके मेंटोर हैं, वहां रहते हैं। तो क्रिकेट के मैदान को एक तरीके से उन्होंने अलविदा ही कहा है। तो उसके बाद अचानक से दादा सौरव गांगुली जाते हैं जम्मू कश्मीर क्रिकेट संघ में, उनसे मिलते हैं इरफान पठान से, और परवेज रसूल भी थे वहां पे, दोनों से बातचीत होती है। लेकिन परवेज रसूल की बात खैर अभी ना करें तो इरफान पठान से दादा की मुलाकात किस तरीके से देखते हैं? क्या दादा ने कहा होगा कि टीम में तुम्हारी अभी जरूरत है?
देखिए, बिल्कुल इरफान का जैसा आपने खुद ही कहा कि वो ब- बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं है क्रिकेट के मैदान पर और बहुत ज़्यादा अब नज़र नहीं आते हैं कि बॉलिंग करते हुए नज़र आ जाएं या बैटिंग करते हुए कहीं नज़र आ जाएं या किसी डोमेस्टिक मैच में वो खेलते हुए नज़र आ जाएं, क्योंकि लगभग ऐसा कंफर्म माना ही जा रहा है कि वो क्रिकेट से अब दूर हो गए हैं, क्योंकि उनके हाथ की इंजरी और प्रॉब्लम है उनके अंदर जो वो अभी भी जस की तस है।
जी। हम्म।
तो बिल्कुल उसको लेकर वो बात करते रहें। लेकिन हाँ, दोनों क्रिकेटरों का मिलना बिल्कुल बहुत सारे सवाल ज़रूर खड़े करता है, नए नए सवाल बनाता है और सारी बहुत सारी जो आशंकाएँ वो भी कहीं ना कहीं सामने निकल कर आती हैं कि क्या इरफान एक बार फिर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में वापसी करेंगे।
जी।
क्योंकि मुझे याद है अभी भी कि जब पाकिस्तान खेलने गए थे गांगुली उस टीम में कप्तान हुआ करते थे, तो जावेद मियांदाद जो पाकिस्तान के बहुत बड़े क्रिकेटर रहे हैं, उन्होंने इरफान पठान पर कमेंट किया था कि ऐसे गेंदबाज तो हमारे गली मोहल्लों में होते हैं।
जी।
और जाहिर बात है कि जब इरफान पठान वहाँ जाते हैं और हैट्रिक करते हैं वो शुरुआती ओवर में, और उस उस हैट्रिक को ज़रा देखिए आप, उसमें सलमान भट्ट होते हैं, उसके बाद यू, यूनुस होते हैं, उसके बाद मोहम्मद यूसुफ होते हैं।
हम्म।
तो ये बड़े बड़े दिग्गज जो टीम पाकिस्तान के थे उनको वो लगातार गेंदों पर आउट करके हैट्रिक बनाते हैं।
हम्म।
तो जाहिर सी बात है कि टैलेंट की कम, कहीं कमी नहीं थी आ, उनके साथ में। अगर बात करें उनका रिदम बड़ा ज़बरदस्त था, उनकी यॉर्कर बड़ी ज़बरदस्त थी और जिस तरह से वो अंदर गेंद लेकर आते थे ए, वो, वो बहुत ही रिवर्स स्विंग जिसको हम टेक्निकल भाषा में कहते हैं, वो बड़ी ज़बरदस्त थी और खासकर वसीम अकरम से उनके कई सारे टिप्स मिले थे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद उनकी गेंदबाजी में बहुत निखार आ गया था।
जी।
और उसके बाद लेकिन हाँ बात करें 2007 के वर्ल्ड कप की मैं बात करना चाहूँगा, जिसमें महेंद्र सिंह धोनी कप्तान थे, इरफान पठान का ज़बरदस्त वो मैं कहूँगा वो टूर्नामेंट रहा होगा कि दोनों भाई लास्ट वाले फाइनल में खेले।
हम्म। हम्म।
तो जाहिर बात है कहीं ना कहीं बहुत सारे अचीवमेंट इरफान पठान के नाम पर दर्ज है, लेकिन जिस तरह से उनका ग्राफ जो लगातार नीचे की तरफ जाता चला गया, वो कहीं ना कहीं चिंता का सबब बनता चला गया।
हम्म। जी।
साथ में उनके उनकी इंजरी भी कई सारी हो गई, जिसकी वजह से वो टीम से बाहर होते चले गए।
हम्म।
मुझे याद आता है एक समय तीन तीन चार चार लेफ्ट आर्म गेंदबाज खेला करते थे, चाहे आरपी सिंह की आप बात करिए, जहीर खान की बात करिए, आशीष नेहरा की बात करिए, इरफान पठान की बात करिए, तीन तीन चार चार हमारे पास बेहतरीन बेहतरीन जो है बाएं हाथ के गेंदबाज हुआ करते थे और इरफान उसमें से एक थे।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
तो जाहिर बात है करियर करियर भले ही बहुत लंबा ना चला हो, बहुत लंबे समय तक वो क्रिकेट ना खेले, लेकिन जितना समय तक वो क्रिकेट खेले लगातार चर्चाओं में बने रहे।
हम्म। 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 हम्म।
उसकी वजह एक और भी थी ऋतिक कि वो बल्ले से भी काम किया करते थे।
हम्म।
कई मैं कई अगर आप देखेंगे रिकॉर्ड चेक करेंगे तो कई सारे उनके हाफ सेंचुरी हैं, 93 उनका औसत सबसे बड़ा स्कोर है भी।
जी। हम्म।
तो जाहिर सी बात है बल्ले से भी वो अपना हाथ आजमाते थे, लगातार शॉट खेलते थे।
हम्म। नहीं, एक तरीके से कभी ऐसा वक्त भी था जब इरफान पठान ने ऑलराउंडर होने का अपना रोल भी साझा किया और उसके बाद कौन नहीं जानता कि इरफान पठान के जो भाई हैं यूसुफ पठान, उनसे बेहतर ऑलराउंडर टीम को कभी मिला नहीं।
बिल्कुल। जी। जी बिल्कुल। और
और उसके बाद दादा मिलते हैं जब इरफान पठान से, तो एक तरीके से इरफान पठान के अंदर भी, इरफान पठान उसी दौर के खिलाड़ी हैं जैसे जब युवराज थे, धोनी थे, और पठान का एक दिली ख्वाहिश भी है कि एक बार मैं वर्ल्ड कप खेल के संन्यास लूं।
जी। जी बिल्कुल, देखिए और लेकिन लगता नहीं कि उनकी जिस तरह बॉडी है अभी वो उतना मुमकिन नहीं, लेकिन हाँ ये ज़रूर कहा जा सकता है जिस तरह से जे एंड के के लिए वो ज़्यादा इस समय मेंटोर की भूमिका निभा रहे हैं और ज़्यादा उनके लिए काम करना चाहते हैं, तो जाहिर सी बात है कि दादा के पास वो शायद इसी सिलसिले में ज़रूर गए होंगे, दादा इस इन प्लेयर्स को आप संभालें, इन प्लेयर्स को आप मौका दीजिए और लगातार इनके साथ में मैं काम कर रहा हूँ तो इन प्लेयर्स को ज़्यादा आगे बढ़ाने की ज़रूरत है।
लेकिन अब ये जी। हम्म। हम्म। जी जी।
उसमें परवेज़ रसूल भी एक नाम है जो कुछ दिनों पहले ही team india के लिए दो तीन मैचेस में खेले भी हैं।
जी। हम्म।
तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं इरफान ने इसको लेकर चिंता भी जाहिर की है और साथ में ये भी कहा है कि जो जे एंड के के मैच हैं वो उनके घरेलू मैदान पर अगर होंगे तो वहाँ से और ज़्यादा प्लेयर निकलेंगे और साथ में बहुत सारी चीज़ें सीखने का मौका भी उनको मिलेगा।
जी।
तो तमाम सारे मुद्दों पर गांगुली से बात हुई है, लेकिन गांगुली क्योंकि bcci अध्यक्ष हैं, क्या इस पर फैसला करते हैं, किस तरह से जे एंड के की जो क्रिकेट है उसको आगे बढ़ाते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन इरफान पठान से मिलना sourav ganguly का मेरे ख्याल से बिल्कुल ज़रूर कोई ना कोई बातों को जन्म जरूर दे रहा है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ इस पर बात करने के लिए। तो जिस तरीके से sourav ganguly जब से bcci के अध्यक्ष बने हैं तब से अगर आप देखें तो क्रिकेट, इंडियन क्रिकेट में काफी ज्यादा पॉजिटिव के पॉजिटिविटी है और एक उथल-पुथल है। कभी वो किसी खिलाड़ी से मिलते हैं, कभी युवराज, कभी धोनी के बारे में कुछ कहते हैं, कभी रैना के बारे में कहते हैं। तो अब इसी होड़ में वो इरफान पठान उनके दोस्त हैं, उनके साथ खेल चुके हैं और उनसे जाके मिलते हैं जम्मू कश्मीर क्रिकेट संघ में और एक आश्वासन देते हैं कि यहाँ के खिलाड़ियों के लिए भी बेहतर काम किया जाएगा। तो आने वाला वक्त बेहद दिलचस्प होगा कि इरफान पठान को लेकर दादा ने क्या कुछ सोचा है, ये आने वाला वक्त जरूर बताएगा। तो स्पोर्ट्स रिलेटेड तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, हम आपको रूबरू कराएंगे। देखते रहिए next9sports को। फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार एंड टेक केयर।